शिव डेहरिया, चट्वीजगर सरकार में नगरिय प्रशासन और श्रम विभाग के मंतरी, 2018 का चुनाओ वो औरंग सीट से जीते शिव डेहरिया 2003 में पहली बार विधायक बने थे, उसके बाद 2008 में भी दूसरी बार चुने गए शिव डेहरिया जिस सीट से विधायक हैं, वो अरक्षित है, इसमें आरंग सीट पर शिव डेहरिया की क्या इस्थिती है? ये जानने के लिए दासूत्र ने किया सरवे और कुषेत्र के वरिष्ठ पत्रकारों और भुद्धी जीवियों से पूछे 9 सवाल सवाल नमबर एक, मंत्री की क्षेत्र में सक्रियता कैसी है? इस सवाल के जवाब में 44 फीसदी लोगों ने कहा सक्रियता कम रही सवाल नमबर 2, मंत्री बनने के बाद उनके व्योहार में क्या परिवर्तन देखते हैं? इस सवाल के जवाब में 62 फीसदी लोगों ने कहा व्योहार बदल गया है सवाल नमबर 3, क्या मंत्री के साथ किसी तरह के विवाद भी जुड़े हैं? इस सवाल के जवाब में 52 फीसदी लोगों ने कहा गंभीर विवाद सामने आये हैं सवाल नमबर 4, क्या मंत्री ने अपने क्षेत्र को कोई बड़ी सौगात दी है? इस सवाल के जवाब में 46 फीसदी लोगों ने कहा इतने काम तो कोई भी विधायक करवा सकता है सवाल नमबर 5 खुशेत्र में मंत्री की छवी कैसी है इस सवाल के जवाब में 49 फीसदी लोगों ने कहा मंत्री की छवी सामान्य है सवाल नमबर 6, कुशेत्र के युवाओं को रोजगार दिलाने में मंत्री कितने सफल रहे इस सवाल के जवाब में 54 फीसदी लोगों ने कहा युवावे रोजगार भटक ही रहे है सवाल नमबर 7, सरकारी योजनाओं का लाब दिलाने में मंत्री कितने सफल रहे इस सवाल के जवाब में 73 फीसदी लोगों ने कहा लोग अभी भी परेशान हैं किसी को लाब नहीं मिला सवाल नमबर आठ मंत्री के इलाके में सरकार की फ्लैक्शिप योजना नर्वा गुरुवा गुरुवा बारी में कितना काम हुआ इस सवाल के जवाब में 42 फीसदी लोगों ने कहा दिखाने के लिए कुछ भी कर दिया गया और सवाल नमबर 9 क्या मंत्री जी अपनी सीट बचा पाएंगे इस सवाल के जवाब में 45 फीसदी लोगों ने साफ तोर पर कहा नहीं मंत्री जी अपनी सीट नहीं बचा पाएंगे सक्रियता छवी और बरताव को लेकर लोग शिव डेहरिया से संतुष्ट नजर नहीं आते ना ही विकास कारियों को लेकर यह विशलेशन तो यही बताता है लेकिन चुनाव में अभी काफी वक्त है ऐसे में आने वाले दिनों में हालात बदल भी सकते हैं मगर इस विशलेशन से साफ है कि मंत्री को अपने खुशेत्र में धोड़ी नहीं बेहद मेनद करने की जरूरत है